नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से FINANCIAL ADDA यूट्यूब चैनल में। दोस्तों सबसे पहले तो बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन, क्योंकि मार्केट इस टाइम हाई पर है। निफ्टी ने 19,000 क्रॉस कर लिया है और सेंसेक्स ने भी 65,000 क्रॉस कर लिया है। उसके लिए आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेशंस। और आज मार्केट हाई पे है तो आप देख रहे हो लगातार आईपीओस भी आ रहे हैं, क्योंकि हम सबको पता है कि आईपीओ ज्यादातर तभी आते हैं जब मार्केट ऑल टाइम हाई पे होती है या बेसिकली मार्केट बुल फेज में होती है। जब मार्केट बढ़ रही होती है ज्यादातर आईपीओ आते हैं। अब एक और ipo ओपन होने जा रहा है जो आज ऑलरेडी ओपन हो चुका है। आज मैं वीडियो बना रहा हूं फोर्थ ऑफ जुलाई को और आज एक नया ipo ओपन हुआ है। कंपनी का नाम है senco Gold लिमिटेड। क्या हमें इस ipo में Apply करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? अगर करना चाहिए तो लिस्टिंग गेन के लिए करें या लॉन्ग टर्म के लिए, और लिस्टिंग गेन कितना होगा आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी जरूर दबाओ ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल पाए। तो चलिए दोस्तों आज की ipo review वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं अबाउट कंपनी की। कंपनी की बात करें तो कंपनी का नाम है senco gold limited IPO. Company जो है इनकॉर्पोरेटेड हुई थी 1994 में और ये पैन इंडिया ज्वेलरी रिटेलर है, यानी ये लोग डील करते हैं ज्वेलरी में, gold jewellery, silver jewellery, diamond jewellery और अलग मेटल्स में और अलग प्रीशियस स्टोन्स में ये लोग डील करते हैं। The products are sold under its brand name Senco gold and diamond. जो भी इनके प्रोडक्ट बेचे जाते हैं वो under the brand name Senco gold and diamond के नाम से बेचे जाते हैं। Senco gold primary sell gold and diamond jewellery along with jewellery made of silver, यानी ये सिल्वर की भी ज्वेलरी पर डील करते हैं और उसके साथ साथ प्लैटिनम में भी डील करते हैं, precious and semi precious stones में भी ये लोग डील करते हैं। और company also offer costume jewellery, gold and silver coins and utensil made of silver. इसके अलावा अगर हम आगे बात करें कंपनी की तो कंपनी के पास इस टाइम 136 शोरूम्स है which have a total area of approximately four lakh nine thousand eight hundred eighty-two square feet. It includes 70 company operated showrooms and 61 franchise showroom. यानी कंपनी के पास अपने की अगर बात करूं ना, अपने 70 कंपनी ओरिएंटेड शोरूम्स है जो कंपनी ऑपरेट करती है और उसके साथ साथ 61 फ्रेंचाइजी शोरूम्स हैं जो कि स्प्रेड है across 99 cities and towns over 13 states of India. आगे बात करते हैं ipo details की, तो ये तो होगी कंपनी की डिस्कशन होगी कि कंपनी क्या काम करती है। I hope आपको समझ आ गया होगा। और अब हम बात करते हैं ipo details की। तो ipo ओपन होने जा रहा है फोर्थ ऑफ जुलाई को और क्लोज होगा सिक्स्थ ऑफ जुलाई 2023 को। यहां पर फेस वैल्यू रखी गई है टेन रुपीज पर शेयर की, प्राइस बैंड रखा गया है three hundred one rupees to three hundred seventeen पर शेयर का, लॉट साइज रखा गया है 47 शेयर्स का और टोटल इशू साइज है 405 करोड़ का, जिसमें से फ्रेश इशू है 270 करोड़ का और ऑफर फॉर सेल है 135 करोड़ का। अब देखिए फ्रेश इशू और ऑफर फॉर सेल में क्या डिफरेंस होता है। अब जो इनका फ्रेश इशू है ना 270 करोड़ का, वो नए शेयर इशू हो रहे हैं और उसका पैसा कंपनी के पास आएगा, प्रोमोटर्स के पास नहीं जाएगा। वहीं जो ऑफर फॉर सेल है 135 सीआर का, उसका पैसा प्रोमोटर्स के पास जाएगा, जो अपना स्टेक यहां पर बेच रहे हैं कंपनी के पास नहीं जाएगा। आगे बात करते हैं इशू टाइप की, तो ये एक बुक बिल्ट इशू टाइप है। उसके साथ साथ लिस्टिंग बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज दोनों पे होगी। आगे बात करते हैं टेंटेटिव टाइम टेबल की, तो बेसिस ऑफ अलॉटमेंट की डेट रखी गई है यहाँ पे 11 जुलाई 2023। इनिशिएशन ऑफ रिफंड की डेट है यहाँ पे 12 जुलाई। अगर आपको अलॉटमेंट नहीं मिलती तो ट्वेल्थ ऑफ जुलाई को यहाँ पे रिफंड आ जाएगा। कभी कभार रिफंड आने से एक या दो दिन लग जाते हैं और अगर आपके पैसे नहीं आते और पैसे फंस जाते हैं तो आई बटन पे ये वीडियो आ रही है, मैंने इसका सॉल्यूशन दिया हुआ है, ये वीडियो भी आप चेकआउट कर सकते हो। आगे बात करते हैं credit of share to demat account में, तो डीमैट अकाउंट में शेयर्स जो क्रेडिट होंगे वो 13 जुलाई को होंगे। लिस्टिंग डेट यहाँ पे है 14 जुलाई 2023 और उसके साथ साथ बात करूं तो लास्ट कट ऑफ टाइम है 6 जुलाई को 5 बजे से पहले पहले आपको मैंडेट एक्सेप्ट करना होगा अगर आपको ये ipo Apply करना है। आगे बात करते हैं लॉट साइज की। रिटेल में मिनिमम वन लॉट आप अप्लाई कर सकते हो जिसमें 47 शेयर्स है और अमाउंट है 14,899। रिटेल में मैक्सिमम 13 लॉट है। स्मॉल एचएनआई में मिनिमम लॉट है 14, स्मॉल एचएनआई में मैक्सिमम लॉट है 67 और बिग एचएनआई में मिनिमम लॉट है 68, जिसका अमाउंट है 10,13,132। आगे बात करते हैं प्रमोटर होल्डिंग की, तो बिफोर इशू प्रमोटर्स के पास होल्डिंग है 76.92% which is a good holding और आफ्टर इशू 68.48% रह जाएगी। अभी ऐसा नहीं है कि प्रमोटर बहुत ज्यादा माल बेच रहे हैं, थोड़ा बहुत ही माल बेच रहे हैं। प्रमोटर स्टिल हैव अप्रोक्सीमेटली 70% यहां पर उनका जो प्रमोटर होल्डिंग है अभी भी 70% है, तो एक अच्छा ही साइन है, कोई गलत साइन नहीं है। अब हम बात करते हैं कंपनी फाइनेंशियल्स के बारे में। अब ध्यान से समझना, फाइनेंशियल्स पे हम थोड़ा ज्यादा ध्यान देंगे because हमें फाइनेंशियल्स ही बताएंगे क्या ये कंपनी प्रॉफिटेबल है या लॉस मेकिंग है। सो ध्यान से सुनना यहां पर फाइनेंशियल्स को। सबसे पहले बात करते हैं थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 की, तो इनका टोटल रेवेन्यू था 2674.92 करोड़ का और इनका उसी साल प्रॉफिट आफ्टर टैक्स था करोड़ का। थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 को इनका टोटल रेवेन्यू हो जाता है 3547.41 करोड़ और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स बढ़ जाता है और हो जाता है 129.10 करोड़ का। थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 की अगर हम बात करें, इनका टोटल रेवेन्यू हो जाता है 4108.54 करोड़ और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स हो जाता है 158.48 करोड़ का। तो इसके अकॉर्डिंग रेवेन्यू और प्रॉफिट हर साल, पिछले हमारे पास तीन साल का डेटा है, तीन साल से अगर हम देखें तो रेवेन्यू और नेट प्रॉफिट दोनों ही इंक्रीज हो रहे हैं। बट यहां पर हमें थोड़ा सा ध्यान देना होगा, जो कि कंपनी का एक नेगेटिव पॉइंट है वो है टोटल बोरोइंग्स यानी कर्जा। अब ध्यान से देखो, थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 को इनकी टोटल बोरोइंग्स थी 532.44 करोड़, जो कि थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 में हो जाती है 862.97 करोड़। और देखने वाली बात यह है कि थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 में ये टोटल बोरोइंग्स यानी टोटल कर्जा कंपनी का वो हो जाता है 1177.17 करोड़, यानी 1177 करोड़ का यहां पे कर्जा कंपनी के ऊपर हो जाता है, जो कि थोड़ा सा मुझे ज्यादा लग रहा है। अब आगे देखते हैं इनका ऑब्जेक्टिव देखें कि क्या ये अपना कर्जा कम करेंगे या नहीं करेंगे, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। बट अभी अगर हम बात करें तो कंपनी के ऊपर बोरिंग थोड़ी ज्यादा है। बेशक कंपनी के जो फाइनेंशियल है वो अच्छे हैं, प्रॉफिटेबल है, रेवेन्यू बढ़ रहा है, नेट प्रॉफिट बढ़ रहा है, बट वहीं टोटल बोरिंग्स भी कंपनी की बढ़ रही है। तो फाइनेंशियल ठीक ठाक है, बट बोरिंग थोड़ा सा यहां पर नेगेटिव हो जाता है कंपनी के लिए। आगे बात करते हैं की परफॉर्मेंस इंडिकेटर की, तो पी यहां पर है कंपनी का 15.53, मार्केट कैप है यहां पे 2462 करोड़ का, आरओई है 18.9% का, आरओसीई है यहाँ पे 14.2% का, डेट इक्विटी रेशियो है 1.25 की, ईपीएस है 22.93 और रिटर्न ऑन नेटवर्थ है यहाँ पे 18.96% की। आगे बात करते हैं ऑब्जेक्टिव ऑफ द इशू की। अब देखते हैं कि इनका ऑब्जेक्टिव क्या है। तो सबसे पहला इनका ऑब्जेक्टिव है funding working capital requirement of the company, यानी ये जो पैसा रेज कर रहे हैं उससे फंडिंग यहाँ पे वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट फुलफिल करने वाले हैं। और सेकंड है जनरल कॉर्पोरेट पर्पस। तो यहां पर इनका ऑब्जेक्टिव ये मेरे को अभी तक नजर नहीं आया, यानी ये जो पैसा रेज कर रहे हैं मुझे यहां पर नहीं लग रहा कि ये अपना कर्जा कम करेंगे। हो सकता है प्रॉफिट से अपना जो बोरोइंग्स है कम कर देंगे, बट जो इनके ऊपर कर्जा है वो कहीं ना कहीं इनके लिए नेगेटिव बात हो जाती है। अब आते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट पे, क्या मैं इस आईपीओ को अप्लाई कर रहा हूं और आपको ये आईपीओ अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इसका डिसीजन लेते हैं और डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं ग्रे मार्केट प्रीमियम की। तो अभी ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है यहाँ पे 120 रुपीस पर शेयर का। तो देखिए 47 शेयर्स का यहाँ पे लॉट रखा गया है, उसके अकॉर्डिंग हमें 5640 रुपीस का यहाँ पे प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। एज अगर बात करूं आज के gmp के अकॉर्डिंग, जो अभी ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है, मैं ये वीडियो बना रहा हूं, टाइम हो रहा है तीन बज के सात मिनट का और डेट है फोर्थ ऑफ जुलाई, और आज ग्रे मार्केट प्रीमियम जो चल रहा है वो चल रहा है एक सौ बीस रुपए के आसपास पर शेयर का। तो 120 को अगर हम इंटू करते हैं 47 शेयर से, तो यहां पर निकल के आता है 5640 रुपीस। तो इतना हमें एक लॉट पर लिस्टिंग गेन देखने को मिल सकता है। अब मेरे पॉइंट पे आते हैं, क्या मैं इसे Apply कर रहा हूं या Avoid? तो जी हां, मैं इस ipo को Apply करने वाला हूं फॉर 80-20 स्ट्रैटेजी। जो मेरी स्ट्रैटेजी आप सभी को पता है, 80% लिस्टिंग गेन बुक करेंगे, अगर लॉट मिल गया तो 80% बुक करेंगे, 20% होल्ड करेंगे लॉन्ग टर्म के लिए। ये कंपनी अच्छी है, डेट थोड़ा ज्यादा है, वो एक नेगेटिव पॉइंट है, बट स्टिल कंपनी काफी सही लग रही है मुझे। इनका बिजनेस मॉडल भी अच्छा है और इनके जो, अ, बेसिकली शोरूम्स है वो भी काफी सारे हैं, उसके साथ साथ, अ, फ्रेंचाइजी शोरूम्स भी बहुत सारे हैं, तो ये कंपनी में ग्रोथ के भी चांसेस हैं। वेयर एज लिस्टिंग गेन की बात करूं तो अभी ग्रे मार्केट में अच्छा इसका प्रीमियम चल रहा है, तो मैं अपना लिस्टिंग गेन के लिए मेरा मेन फोकस है। बाकी अगर मेरे को लॉट मिल गया तो कुछ शेयर मैं लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर लूंगा, बट 80% मैं प्रॉफिट बुक करने वाला हूं। तो मेरा मेन फोकस लिस्टिंग गेन के लिए ही यहां पर Apply करने का है। आप Apply कर रहे हो या नहीं कर रहे, एक बार कमेंट करके मेरे को जरूर बताना। और जी हां, एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूं मैं आप सभी को, जो भी मैंने आपको बात बताई, मैं Apply कर रहा हूं या नहीं कर रहा, जो भी मैंने आपको बात बताई ये प्योरली एजुकेशनल पर्पस के लिए, एक आपको गाइडेंस देने के लिए है। तो प्लीज प्लीज इसको एडवाइस मत समझना, आपको अपने एडवाइजर से एडवाइस जरूर लेनी है। और साथ में अगर आपको कोई चीज समझ नहीं आ रही, आप फाइनेंशियल एडवाइजर से हेल्प लो या किसी बड़े की हेल्प लो। जो भी मैं बात कर रहा हूं वो प्योरली एजुकेशनल पर्पस के लिए है। मैं फिर से डिस्क्लेमर देना चाहता हूं, ये सिर्फ और सिर्फ प्योरली एजुकेशनल पर्पस के लिए है। तो मैंने अपना डिसीजन दे दिया, मैं इस ipo को लिस्टिंग गेन के लिए Apply कर रहा हूं। आप Apply कर रहे हो या नहीं कर रहे, एक बार कमेंट करके मेरे को जरूर बताना। और आप सब अगर ipo के अपडेट्स रेगुलरली चाहते हो कि आपको ipo के अपडेट्स मिलते रहें, तो आप हमारा फ्री टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप जरूर ज्वाइन करिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, बिल्कुल फ्री है। और साथ में आप हमारी प्राइम कम्युनिटी जो 99 रुपीस पर मंथ से स्टार्ट होती है, आप वो भी ज्वाइन कर सकते हो, प्योरली एजुकेशनल पर्पस के लिए जो आपको सिखाने वाली है। हम सारा काम एजुकेशन के लिए करते हैं, यानी आपको एजुकेट करने के लिए करते हैं। तो आप हमारी प्राइम कम्युनिटी जरूर ज्वाइन करो। फ्री Demat अकाउंट अगर आपको ओपन करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और जाते जाते लास्ट बात मैं दोबारा से कहना चाहता हूं, आप हमारी वेबसाइट www.financialadda.co.in पर जरूर विजिट करें और हमारी जो मर्चेंडाइज है वो जरूर चेकआउट करें। मस्ट विजिट www.financialadda.co.in। और आज की वीडियो के लिए इतना ही। कोई भी डाउट्स हो कमेंट करके पूछ सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।